Good afternoon to all. आज की जो ये वीडियो बनी है, आज की वीडियो का मेन मोटिव क्या है कि आपको बताना कि जब patwari land measurement करता है तो landmeasurement करने में वो क्या-क्या टर्म्स यूज़ करता है, जैसे सरसई है, करम है, फीट है, वर्ग फीट है, जो भी है वो सब चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत ही आसान लैंग्वेज में मैंने इसको बनाने की कोशिश की है कि थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन है और आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। थोड़ा ध्यान से वीडियो देखिएगा और patwari के लिए बहुत महत्वपूर्ण मैं ही कहूँगा आपको, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से डेफिनेटली एक क्वेश्चन पक्का बनेगा यहाँ से। भूमि का मापन, क्योंकि patwari का मेन काम क्या होता है, वो भूमि का मापन करता है। पूरे लैंड रिकॉर्ड उसके पास होते हैं, पूरे गांव का जो भी उसके पास एरिया होता है वो पूरा उसके पास रहता है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि Haryana land record information system Haryana government का एक सॉफ्टवेयर का यूज़ करती है। उस सॉफ्टवेयर का नाम है HALRIS, Haryana land record information system, जिसमें पूरी लैंड का क्या होता है, आपका रिकॉर्ड होता है। इसको क्या किया था, 1 नवंबर 2003 को माननीय मुख्यमंत्री चौधरी ओम प्रकाश चौटाला द्वारा इस परियोजना का उद्घाटन किया गया था और हरियाणा दिवस के अवसर पर सिरसा में इसका क्या किया था, उद्घाटन किया था। तो हालरिस का एक, एक सॉफ्टवेयर है जहाँ पे क्या कहते हैं, लैंड रिकॉर्ड को मेंटेन किया जाता है या रखा जाता है, Haryana land record information system. मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे छोटी यूनिट होती है यहाँ पे वर्ग फीट, फीट कहूँगा मैं। उसके बाद आती है करम। एक करम होती है 5.5 फीट की। अब आपको पता है कि जब आप किसी क्षेत्रफल का क्षेत्रफल निकालते हो किसी भी चीज़ का, आप करते हो लंबाई गुना में चौड़ाई करते हो। अब अगर मैं आयताकार की बात करता हूँ, मैं लंबाई गुना में चौड़ाई की बात करता हूँ, तो एक करम जो है 5.5 फीट के, मतलब इसकी लंबाई एक करम की 5.5 होगी, चौड़ाई आपके पास क्या है, मैं मानता हूँ 5.5, तो वो बनती है एक सरसई। तो 5.5 गुना 5.5 ये क्या बन गया, 30.25 वर्ग फीट। तो आपका जो एक सरसई बनती है वो बनती है 30.25 वर्ग फीट के बराबर। उसके बाद अगर मैं 9 सरसई को मिला देता हूँ मैं, तो वो बनता है एक marla. अब आप बताओ कि एक सरसई कितने फीट की है, 30.25 फीट की है, वर्ग फीट की है, तो 9 सरसई कितनी होगी, 9 गुना में 30.25, ये बनता है 272.25 वर्ग फीट। तो एक marla बन गया आपका 272.25 वर्ग फीट का बन गया। फिर जब 20 मरले मिलते हैं तो वो बनाते हैं एक kanal. अब आपको पता है मैंने एक marla कितने का, 272.25 का है, तो 20 मरले कितने के हो गए, 20 गुना में 272.25, ये बन गया 5445 वर्ग फीट बन गया। तो एक kanal बनती है 5445 वर्ग फीट के। अगर मैं दो किना-, kanal को मिला दूं तो वो बनता है एक बीघा। तो दो kanal बनती है एक बीघा। एक kanal कितने की है, 5545 की, तो दो kanal दो गुना में 5445, ये बनती है 10,890 वर्ग फीट की बनती है ये।
फिर अगर मैं आठ kanal को मिला लेता हूँ मैं, तो आठ kanal मिलके बनाते हैं एक किला। आठ kanal कितना बनाते हैं? एक किला। तो एक kanal कितने की है? पाँच हज़ार पाँच चार सौ पैंतालीस की। तो आठ kanal बन गई आठ गुना में पाँच हज़ार चार सौ पैंतालीस बराबर बनता है तरतालीस हज़ार पाँच सौ साठ वर्ग फीट बन जाता है ये। फिर चार बीघा मिलके बनाते हैं एक किला, और एक किला को हम एकड़ भी बोलते हैं। एक किला आ जाए एग्जाम में या एकड़ आ जाए, उसका मतलब क्या रहेगा आपके पास? सेम रहेगा। फिर अगर मैं ढाई किले मिला देता हूँ मैं, तो ढाई किले मिलके बनते हैं एक hectare बनते हैं। तो एक hectare बनता है ढाई किले, एक किला कितने का बना है? तरतालीस हज़ार पाँच सौ साठ वर्ग फीट का। तो ढाई किले कितने के बनेंगे? ढाई गुना में तरतालीस हज़ार पाँच सौ साठ, ये बनता आपका एक लाख आठ हज़ार नौ सौ वर्ग फीट बन जाता है। फिर अगर मैं पच्चीस किले मिला देता हूँ मैं, तो वो बनता है एक मुरब्बा। पच्चीस किले क्या बनाते हैं? एक मुरब्बा बनाते हैं। तो ये आप अगर आपको थोड़ा डाउट लगता है तो आप दोबारा इसको समझ सकते हैं, दोबारा से वीडियो को पीछे करके। तो मैंने क्या किया, इनको एक ऑर्डर में लिखा है। सबसे छोटी वर्ग फीट, करम, सरसई, marla, kanal, बीघा, किला, hectare और, और मुरब्बा। और एग्ज़ाम में मैंने खुद जब पेपर दिया था, एग्ज़ाम में क्वेश्चन आया था, वो पूछा था कि एक hectare जो है कितने मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। तो एक क्वेश्चन आता है तो होता है दस हज़ार स्क्वायर मीटर के बराबर होता है आपका एक hectare. फिर मैं एक एग्जांपल लेता हूँ आपके सामने कि एक जो किला होता है वो आयताकार आकार में होता है, और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुना में चौड़ाई। तो जो आपका आयताकार का क्षेत्रफल मैं निकालता हूँ, ये क्या बनता है? जो लंबाई होती है खेत की वो होती है छत्तीस करम के बराबर, और चौड़ाई होती है चालीस करम के बराबर। एक करम होती है साढ़े पाँच फीट की, तो छत्तीस गुना साढ़े पाँच, ऐसे ही चालीस गुना में साढ़े पाँच, छत्तीस गुना साढ़े पाँच क्या है? एक सौ अट्ठानवे आया आपके पास, और चालीस गुना साढ़े पाँच आपके पास क्या आया? दो सौ बीस। तो एक सौ अट्ठानवे गुना दो सौ बीस क्या आता है? तरतालीस हज़ार पाँच सौ साठ वर्ग फीट आता है आपका एक किले का क्षेत्रफल, जो हमने पीछे भी निकाला, आप चेक कर सकते हैं, तरतालीस हज़ार पाँच सौ साठ एक किला बना था तरतालीस हज़ार पाँच सौ साठ। तो ये कुछ कैलकुलेशन है एग्जाम में, आपको बेसिक से स्टार्ट करना। आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि अगर आपको सीरीज़ याद है तो आपका क्वेश्चन डेफिनेटली ठीक होगा और आपको एक मार्क्स पक्का मिलेगा। थैंक्स. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए। Thank you.